हेलो दूस्तो आज हम देखने वाले कि जो हमारा पॉपप पे अगर हमको वो एक ही बार शो करना है मतलब जो यूजर आया अगर उसने हमारी साइट लोड की तो वो एक ही बार शो होना चाहिए उसके लिए हमारे पास जे कुरी का सिम्पल मैंने कोड राइट के है उस कोड में देखो मैंने क्या किया है यह PHP का पार्ट आप जाने दो यह मैंने सिर्फ कंडिशन के लिए लगाया था अगर मेरा पेज नेम ओगा और मेरा जो डेटबीस के कंडिशन है वो मैंने हापी चेक की है इससे इसका कुछ नहीं हमारा जो इंपोर्टन्ट कोड है वो है यह स्क्रिप्ट टैग यह स्क्रिप्ट टैग अगर आप आपने कोड में लागा होगे तो आपका भी जो पॉप पे वो एक ही बार्ष होगा तो सिंपल इसके लिए कुछ रिक्वाइर्मेंट्स है तो रिक्वाइर्समेंट यह है कि आपको जे क्वीरी की सीडियान आपको लागानी पड़ेगी और दूसरी अगर आप बूस्ट्राइप का मॉडल यूज कर रहे है तो बूस्ट्राइप क आपको यूज करनी पड़ेगी बहुत ही सिंपल कोड है यही कोड आपको यूज करना है दोस्तों सिंपल ही स्क्रीप्ट आग आपको यूज करना है यहाँ पे यह जो मैंने हैश पॉपपप के है इधर आपको आपके मॉडल का आईडी पास करना है यह मैंने मेरे इसका डाइनमिक मॉडल के लिए आप कुछ स्टाटिक भी मॉडल ले सकते हैं सिंपल उसको में जो आईडी बास के है वह उपर मैंने या मेरे जाव स्क्रिप्ट के कोड में के चलो देखते हैं यह एक्चुल में रन कैसे होता है यह दो हुए आप मैंने अभी रन किया यह मेरा फ्रस्ट टाइम मेरा पॉपप आ गया अगर यूजर ने क्लोज कर दिया फिर वो दूसरे पेज पे गया और फिर उसको इंडेक्स पेज भी आया तो वो पॉपप नहीं दिखेगा वो कितने भी बार साइड यहां पे लोड कर ले फिर भी उसको पॉपप नहीं दिखेगा बहुत ही सिंपल कोड है वो कोड में डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ अब के लिए हेल्प होगी थैंक्स पर वाचिंग दोस्तों